Hello friends, welcome back to my YouTube channel Study Art Hub. So friends, आज डिस्कस करने वाली हूँ Ajanta Cave के बारे में, अजंता की गुफा पार्ट टू। अगर आपने पार्ट फर्स्ट मिस किया है तो ज़रूर देखिएगा, जिससे ईजिली कम्युनिकेट कर पाएंगे चैप्टर को। सेकंड टॉपिक है और फर्स्ट टॉपिक देखने के लिए आपको विजिट करना होगा मेरे चैनल पर ही। प्लेलिस्ट का नेम है my important notes, वहाँ पर एज ए सीक्वेंस आपको चैप्टर वाइज सारे वीडियोस मिल जाएंगे। ओके, देखिए अजंता की गुफा पढ़ने से पहले बौद्ध धर्म के रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन बहुत ज़रूरी है, जो मैंने प्रीवियस क्लास में ही डिस्कस किया है। सो, आज की क्लास में मैं डिस्कस करने वाली हूँ Ajanta Cave का पार्ट सेकंड। ये भी जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं इन टर्म्स के बारे में आप पार्ट फर्स्ट वीडियोस में देख सकते हैं। पार्ट सेकंड है अजंता गुफा चित्रों का वर्गीकरण, classification of Ajanta murals. Vachaspati Goralla, Vachaspati Goralla की पुस्तक थी भारतीय चित्रकला। इनकी बुक का नेम था भारतीय चित्रकला। भारतीय चित्रकला में इन्होंने अजंता के चित्रों को थ्री पार्ट्स में डिवाइडेड किए थे। कितने पार्ट में भाग में बांटे थे? तीन भागों में बांटे थे, जिनमें से पहले नंबर पर है अलंकारिक, सेकंड है रूपभेदिक, थर्ड है वर्णात्मक। अलंकारिक नेम से ही पता चल रहा है कि फ्लोरल पैटर्न के बारे में बात हो रही है। तो फूल, पत्ती, हाथी, पुष्पलताएं, कमल दल, पशु पक्षी, ये सारे वर्क आपको अलंकारिक के पोर्शन में देखने को मिलेगा। सेकंड है रूपभेदिक। रूपभेदिक बेसिकली पद्मपाणि, वज्रपाणि, व्यक्ति चित्र की बात की जा रही है, ठीक है, व्यक्ति चित्र की बात। थर्ड है वर्णात्मक, गृह त्याग, माता पुत्र, मणासन्न राजकुमारी और शिवजातक। तो ये टर्म्स आपको ध्यान रखना है। पूछा ही जाता है कि अजंता के चित्रों को कितने भागों में वर्गीकृत किया गया है, तो तीन भाग हैं। तीन भाग जो हैं वो है अलंकारिक, रूपभेदिक और वर्णात्मक। किसने ये थ्री पार्ट डिवाइडेशन किया? वाचस्पति गोरल्ला ने। उनकी पुस्तक का नेम क्या था? भारतीय चित्रकला। इस भारतीय चित्रकला बुक में वैसे तो काफ़ी लोगों की है, लेकिन राय कृष्ण दास हो गए, भारतीय चित्रकला काफ़ी लोगों ने इस बुक का इन्वेंशन किया है, लेकिन सबने अलग-अलग नेम जरूर दिए हैं, लेकिन फिलॉसफी अलग-अलग रही है सबकी। क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस बहुत ज़रूरी है कि अजंता की गुफा बनने का क्रम कैसे रहा था। तो ये गुफा जो है अपूर्ण गुफाओं से अनुमान लगता है कि इनका अनुमान, इनका जो निर्माण है वो ऊपर से नीचे की तरफ हुआ है, that means monolithic वे में, इस डायरेक्शन में ऊपर से नीचे की ओर। तो इसका बनाने का जो क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस है, सबसे पहले गवाक्ष बनाते थे। गवाक्ष बेसिकली रोशनदान को कहा जाता है। तो अजंता की गुफा में कुछ इस शेप में गवाक्ष बनता था, बुल की आंख के शेप में। गवाक्ष बनाने के बाद फिर छत बनाई जाती थी। छत बनाने के बाद पिलर्स बनते थे।
जिसे खंबा कहा जाता है, खंबा बनने के बाद दीवार बनाई जाती थी। तो इस तरह से क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस रहा है दैट मीन्स मोनोलिथिक वे में। गवाक्ष, छत, खंबे, दीवार, भित्ति जिसे कहते हैं मोनोलिथिक वे में इस तरह से कंस्ट्रक्ट किया गया है। और गवाक्ष बेसिकली रोशनदान को कहा जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। विभिन्न यात्रियों द्वारा अजंता का विवरण, कौन-कौन से यात्री अजंता में विवरण प्रस्तुत किए, जैसे फाह्यान और ह्वेनसांग चीनी यात्री थे, बाणभट्ट भारतीय और लामा तारानाथ तिब्बती इतिहासकार कहे जाते हैं। अजंता का नामकरण कैसे कैसे हुआ है, महामयूरी या फिर अजिंत जय। अजिंत जय, अजिष्ठा अजीत शब्द से अजंता नाम पड़ा। मैत्रेय बुद्ध कहा जाता है कि भविष्य में अवतरित होने वाले बुद्ध, मैत्रेय बुद्ध का मतलब होता है। बौद्ध धर्म महामयूरी में अजितंजय नामक स्थान का उल्लेख हुआ है, संभवतः इसी से इसका नाम अजंता पड़ा। अजंता गांव से कुछ किलोमीटर डिस्टेंस पर अजिष्ठा या अजिंठा नामक एक गांव है। कुछ विद्वानों ने इसी से अजंता शब्द की उत्पत्ति मानी है। मैत्रेय बुद्ध भविष्य में अवतरित होने वाले बुद्ध को बौद्ध धर्म में अर्जित कहा गया, इसी शब्द से अजंता शब्द की उत्पत्ति हुई। प्रमुख गुफाओं में उपलब्ध चित्र, प्रमुख गुफाओं में जो पेंटिंग्स अवेलेबल हुई हैं, जैसे cave number nine, ten, sixteen, seventeen, one, two. Nine ten सबसे प्राचीन गुफा कही जाती है और सबसे लेटेस्ट नवीन गुफा वन टू कही जाती है। तो nine ten sixteen seventeen one two में पेंटिंग्स मिली हैं अजंता के केव में। तो डिस्कस कर लेते हैं cave number nine. Cave number nine गुफा संख्या जो नौ रहा था वो द्वितीय शताब्दी का था, चैत्या गुफा कहा जाता है। बेसिकली चैत्या होता क्या है, चैत्य कहते हैं हिंदी में, इंग्लिश में चैत्या प्रेयर हॉल, प्रार्थना गृह को कहते हैं। Cave number nine, ten, nineteen, twenty six और twenty nine, these one is, these all are chaitya caves. ठीक है। सेकेंडरी इंपॉर्टेंट टास्क है कि हीनायान और महायान संप्रदाय से संबंधित है ये गुफा। अब हीनायान और महायान क्या होता है, तो हीनायान में एक्चुअल में बौद्ध भिक्षु, बौद्ध के सिंबॉलिक फॉर्म, प्रतीकों की पूजा की जाती थी बुद्धा के, और महायान में बुद्ध के फुल स्टैचू, फुल फिगर्स की पूजा की जाती थी, उनकी मूर्ति का प्रेयर करते थे। निर्माण कैसे हुआ, तो आर्ध सातवाहना, शुंग सातवाहना राजा शालिवाहन के टाइम में हुआ। केवल केव नंबर नाइन ही ऐसी गुफा है, गुफा संख्या नौ के बारे में जिक्र हो रहा है। ये गुफा केवल ऐसी है जो हीनायान और महायान दोनों संप्रदाय से संबंधित है। पूछा जाए कि कौन सी गुफा है जो दोनों धर्म से, दोनों संप्रदाय से संबंधित है, तो ये चैत्य है और हीनायान महायान दोनों संप्रदाय से संबंधित है। और एक खास बात ये भी ध्यान रखिएगा कि ये जो गुफाएं हैं अजंता की, वो सारी बौद्ध धर्म के ही रिगार्डिंग है, इसीलिए मैंने शुरू में ही पहले चैप्टर में डिस्कस किया था बौद्ध धर्म, क्योंकि रिलीजियस जानना बहुत ज़रूरी है। बौद्ध धर्म के रिगार्डिंग ही आपको अजंता केव्स में पेंटिंग मिलेंगी। इसमें चित्र दो स्तरीय हैं। कितने स्तरीय हैं पेंटिंग्स? दो स्तरीय। अजंता हो गया, बाघ, सिगिरिया, ये तीनों केव जो है वो प्रॉपर तरीके से बौद्ध धर्म से संबंधित है, जबकि बादामी गुफा में हिंदू धर्म के अवशेष शुरू हो जाते हैं। सर्वप्रथम अवशेष बादामी की गुफा में देखने को मिलते हैं हिंदू धर्म के रिगार्डिंग। इस गुफा में ठोस हर्मिका वाले छतरियों के शीर्ष वाला स्तूप बना हुआ है। गुफा का आकार कैसा है? तो घोड़े के नाल, जैसे मैंने शुरू के पार्ट फर्स्ट में एक्सप्लेन किया था कि अजंता की गुफा जो है वो अर्धचंद्राकार है, घोड़े के नाल, अर्धचंद्राकार कहेंगे तो ये भी घोड़े के नाल के शेप में ही है, अर्धचंद्राकार कहा जा सकता है केव नंबर नाइन को। पार्ट फर्स्ट जरूर देखिएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखिए। इस गुफा में 23 खंबे हैं। पूरे कितने खंबे हैं? तेईस खंबे हैं। पेंटिंग्स बहुत इंपॉर्टेंट है। उपदेशक बुद्ध और बोधिसत्व, स्तूप पूजा, सोलह व्यक्ति का समूह, बैठी हुई नारी आकृति, आसीन नारी, जॉन ग्रिफिथ्स द्वारा खोजा गया इसका समय, इस समय का सबसे सर्वश्रेष्ठ पेंटिंग कौन सा कहा जाता है? बैठी हुई नारी आकृति। पशुओं को खदेड़ते चरवाहे, दो नाग पुरुष, पांच खाली सिंहासन और दो पद दिखाए गए, छह पद दिखाए गए हैं। ये सारा ही टर्म्स बहुत इंपॉर्टेंट है, ये जितने भी पेंटिंग्स हैं। नेक्स्ट केव नंबर टेन के बारे में जिक्र हो रहा है। गुफा संख्या दस, दो सौ बीसी का कहा जा रहा है। निर्माण अर्ध सातवाहना काल में वरेशदीपुत्र ने करवाकर दान किया था। इस गुफा के स्तंभों पर बुद्ध की आकृतियां समभंगी मुद्रा में मिली हैं। कितने भंग होते हैं? तो चार होते हैं। पहला होता है समभंग, अभंग, त्रिभंग और अतिभंग। समभंग में आपको एकदम स्टैचू सीधी मिलेगी और अभंग में थोड़ी सी मूवमेंटेबल, त्रिभंग में थोड़ा और जैसे नटराज रख सकते हैं और अतिभंग में प्रॉपर तरीके से मूवमेंट होता है बॉडी के पोजीशन में। तो ध्यान रखिएगा ये जो समभंगी मुद्रा होता है ये बिल्कुल एक्चुअल में स्ट्रेट फिगर्स को कहते हैं। बुद्ध की आकृति में सिर के पीछे प्रभा मंडल बना है। और प्रभा मंडल किसकी देन है? गांधार शैली की देन है। अब आप सोच रहे होंगे ये प्रभा मंडल क्या होता है, तो देखिए सपोज कीजिए गौतम बुद्ध की ये स्टैचू है, तो उनकी मूर्ति के पीछे देखिएगा आपको इस तरह से देखने को मिलेगा, इसे ही कहा जाता है प्रभा मंडल और आभा मंडल। तो ये एक्चुअल में तो गांधारा शैली की देन थी, लेकिन अजंता के केव नंबर दस में भी प्रभा मंडल का प्रयोग किया गया है।
इस गुफा चित्रों में स्वर्ण रंग, गोल्डन कलर्स का यूज किया गया है। गुफा संख्या अट्ठा, मतलब गुफा में टोटल 28 खंबे हैं। केव नंबर 9 में 23 खंबे थे और केव नंबर 10 में टोटल 28 खंबे हैं, पिलर जो है 28 खंबे हैं। यह गुफा सबसे पहले खोजी गई गुफा है। किसकी दृष्टि से? पेंटिंग की दृष्टि से। ये टर्म्स ध्यान रखिएगा, पेंटिंग के पर्पज से सबसे पहले खोजी गई गुफा है केव नंबर 10। और अगर बात करें कि निर्माण की दृष्टि से सबसे पहली गुफा कौन सी कही जाएगी, तो केव नंबर 13 निर्माण की दृष्टि से सर्वप्रथम गुफा है, सबसे पहली खोजी गई। और पेंटिंग के पर्पज से सबसे पहली खोजी गई गुफा केव नंबर 10 है। अजंता का सबसे प्राचीन चित्र इसी गुफा से मिलता है। निर्माण की दृष्टि से केव नंबर 13 आपको याद रखना है। पेंटिंग की दृष्टि से सबसे पहले खोजी गई गुफा केव नंबर 10 है और सबसे प्राचीन पेंटिंग्स यहीं से मिलती है। इस गुफा से एक शिलालेख मिले हैं। शिलालेख मतलब जो रॉक आर्ट होता है, रॉक चट्टान होती है, चट्टानों पर कोई स्क्रिप्ट को लिख देना, इसे ही बोलते हैं शिलालेख। शिला बेसिकली कहते किसे हैं, तो रॉक को बोलते हैं। लेख मतलब स्क्रिप्ट होता है, that means चट्टानों पर लेख लिखना, उसे शिलालेख कहते हैं। शिलालेख कहाँ से मिला है? केव नंबर 10 से। इस गुफा से एक शिलालेख मिला है। पेंटिंग तीनों ही बहुत इंपॉर्टेंट है, श्याम जातक, चंदन जातक और राजकीय शोभा यात्रा। बौद्ध वृक्ष की पूजा करने के लिए राजा का जुलूस। तो यहाँ पे मैं 5 स्टार इसलिए लगा रही हूँ क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। 3 पेंटिंग्स ही हैं, इनको माइंड में आपको रखना है, ये तीनों इंपॉर्टेंट है। फिर स्टार्ट हो जाता है केव नंबर 16, गुफा संख्या 16। गुफा संख्या 16 का टाइम कहा जाता है 350 से 475। अब आप सोच रहे होंगे 9 10 गुफा तो 200 से लेकर के 300 में फिनिश्ड हो गया, तो ये मतलब 50 टाइम ड्यूरेशन कहाँ पे चला गया? तो देखिए 300 से लेकर 350 का जो समय रहा था, इस टाइम ड्यूरेशन में त्वरण द्वार पे काम हुआ था, गुफा संख्या 10 के तोरण द्वार पर। फिर उसके बाद गुफा संख्या 16 शुरू हो जाता है, जिसका समय 350 से 475, ये 500 समथिंग कहा जाता है। वाकाटक व गुप्त काल का गुफा कहा जाता है। इस गुफा का निर्माण वाकाटक वंश के राजा हरिसेन के मंत्री वराहदेव ने कराया था। सभी गुफा मध्य में स्थित है। इसे चैत्य मंदिर भी कहते हैं। क्या कहते हैं? चैत्य मंदिर भी कहते हैं। यहाँ से सप्तकुंड दिखाई देता है। चैत्य मंदिर बेसिकली क्या होता है? चैत्य मतलब होता है प्रेयर हॉल। चैत्य मंदिर मतलब प्रेयर हॉल कहते हैं। प्रेयर हॉल केव नंबर 16 को कहते हैं और केव नंबर 17 को बोलते हैं आर्ट गैलरी, चित्रशाला, क्योंकि सबसे ज्यादा पेंटिंग वहीं पर मिली है।
यहाँ से सप्तकुंड भी दिखाई देता है और इस गुफा से वाकाटक काल के लेख भी प्राप्त हुए हैं, वाकाटका काल के लेख मिले हैं। इस गुफा में पेंटिंग्स जो अच्छी कंडीशन में है वो फोर्टीन पेंटिंग्स हैं, चौदह पेंटिंग अच्छे कंडीशन में है। पेंटिंग्स देखिए जो इम्पोर्टेंट है मैं बता दूंगी, वैसे सारी पेंटिंग्स देख लीजिए। मैंने यहाँ पे सारी पेंटिंग कंपोज की हुई हैं, लेकिन जो जो इम्पोर्टेंट है उनके आगे स्टार लगा दूंगी। आसीन मुनि से बातचीत या वार्तालाप बहुत इंपॉर्टेंट पेंटिंग है। माया देवी का स्वप्न, ये वाली भी पेंटिंग गुफा संख्या सोलह की इंपॉर्टेंट है। बुद्ध जन्म भी इंपॉर्टेंट है। पाठशाला, गौतम और विद्याधर, धनु धनुरभ्यास, बुद्ध का गृह त्याग। बुद्ध देखिए गृह त्याग कहाँ कर रहे हैं, गुफा संख्या सोलह में इन्होंने गृह त्याग किया और गुफा संख्या सत्रह में भिक्षा लेने चले गए अपने मतलब पुत्र राहुल को, किससे, यशोधर से। तो ये राहुल समर्पण वाली पेंटिंग सेवनटीन की बहुत इंपॉर्टेंट है और बुद्ध का गृह त्याग केव नंबर सिक्सटीन की पेंटिंग है। सुजाता की खीर one of the most important painting है, काफी बार एग्जाम में पूछी गई है। राजगृह की गलियों में भीषा पात्र लिए बुद्ध। राजकुमारी मरणासन्न राजकुमारी one of the most important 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 painting है। मरणासन्न राजकुमारी, मरती हुई राजकुमारी, और थी कौन, ये नंद की पत्नी थी। तो ये वाला पेंटिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बेसिकली केव नंबर सिक्सटीन से ये वाला पेंटिंग तो डेफिनेटली कॉम्पिटिटिव एग्जाम में काफ़ी बार आपको देखने को मिला होगा। नंद की दीक्षा, अजातशत्रु व बुद्ध के भेंट, धर्मोपदेश, वैराग्य के निमित्तों का दर्शन, चार दृश्य दिखाया गया है। आषाढ़ में गौतम की तपस्या, बुद्ध के साथ पग चलने का कथा, तुषित स्वर्ग में बुद्ध उपदेश, बुद्ध के सम्मान का दृश्य। तो आपको ये मरणासन्न राजकुमारी याद रखना है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे मूर्तियां भी हैं। मूर्तियों में ये वाला टाइपिंग मिस्टेक हो गया है। चलिए ये देखिए, नागराजा की मूर्ति, दो हाथियों की मूर्ति और तीसरी है प्रलंब, प्रलंब बाहु बुद्ध की मूर्ति। प्रलंब बाहु बुद्ध की मूर्ति, ये वाली मूर्ति भी इंपॉर्टेंट रही है, ध्यान रखना है आपको। नागराजा की मूर्ति, दो हाथियों की मूर्ति और प्रलंब बाहु बुद्ध की मूर्ति, ये तीन मूर्तियां मिली हैं केव। जातक कथाएं, जातक स्टोरीज जो होती हैं वो फाइव फोर्टी सेवन होती हैं। केव नंबर सिक्सटीन में बनाया गया मात्र शोका जातक, महामृग जातक, महामृग जातक और हस्ती जातक। मरणासन्न राजकुमारी one of the most important painting है। मरणासन्न राजकुमारी एक्चुअल में थी क्या? तो ये राजकुमारी जो थी वो सुंदरी नंद की पत्नी थी। नंद और बुद्ध दोनों आपस में इनका रिलेशन था, भाई थे। बुद्ध ने नंद को गृह त्याग करने के लिए कहा तो उनकी जो वाइफ थी सुंदरी, वो मरणासन्न की अवस्था में हो जाती है, इसलिए इस पेंटिंग का नाम रखा गया था मरणासन्न राजकुमारी, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं डाइंग प्रिंसेस, डाइंग प्रिंसेस। और ग्रिफिंग्स महोदय थे, एक महोदय थे ग्रिफिंग्स महोदय। ग्रिफिंग्स महोदय ने कहा था कि फ्लोरेंस के कलाकार इससे अच्छे रेखांकन जरूर कर सकते हैं, वेनिस के कलाकार इससे अच्छे रंग भर सकते हैं चित्रों में, पेंटिंग्स में कलर अप्लाई कर सकते हैं, बट जो एक्चुअल एक्सप्रेशन भाव है वो मणसंद राजकुमारी पेंटिंग से अच्छा भाव कोई प्रेजेंट कर ही नहीं सकता है। अब आप सोच रहे होंगे ये फ्लोरेंस और वेनिस क्या है, तो हाई रेनेसां आर्ट मूवमेंट चला था इटली में। इटली मतलब यूरोप की बात हो रही है। इटली में हाई रेनेसां आर्ट मूवमेंट चला, इसके दो भाग थे, दो पार्ट में ये फ्लोरिश्ड हुआ था। एक चला था वेनिस में और दूसरा फ्लोरेंस में। फ्लोरेंस के कलाकार Leonardo da Vinci, Michelangelo and Raphael हैं। यहाँ पर स्केचिंग को ज़्यादा प्रायोरिटी दी गई। सेकंड वेनिस, वेनिस में कलर को ज़्यादा, इंद्रिय ब्यूटी को ज़्यादा प्रेफरेंस दिया गया। और यहाँ के कलाकार कहे जाते हैं, आर्टिस्ट जो हैं वो जॉर्जियानो, टीशियन, कैरावेज्जो, लोरेंजो तेल्लो हैं, जिनमें से मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिस्ट कहा जाता है जॉर्जियानो और टीशियन को। सो आप यहाँ तक तो समझ गए होंगे कि हाई रेन, यहाँ तक तो क्लियर हो गया कि हाई रेनेसां से कंपेयर किया जा रहा है और बताया जा रहा है कि उससे अच्छा पेंटिंग बनाया गया है मणसंद राजकुमारी। किसने कहा? तो ग्रिफिंग्स महोदय ने कहा। नेक्स्ट है केव नंबर 17, गुफा संख्या 17। गुफा संख्या सात सत्रह जो है ये 415 से 500 के बीच का गुफा है, गुप्त काल की कही जाती है। इसका निर्माण वाकाटक राजा हरिसेन के श्रद्धालु मंडलाधीश द्वारा इस गुफा में सर्वाधिक पेंटिंग्स देखने को मिलती हैं, जो सबसे अच्छी कंडीशन में है। सबसे अच्छी कंडीशन में केव नंबर 10 की बात की जाए तो वहाँ पे 14 पेंटिंग एक बेस्ट अच्छे कंडीशन में है और केव नंबर 17 में पेंटिंग्स अच्छी कंडीशन में बनाई गई हैं, सबसे ज़्यादा मिली, इसलिए इसे चित्रशाला कहा गया। किस नेम से डिपिक्ट किया गया? चित्रशाला के नेम से। इस गुफा में सर्वाधिक जातक कथाएं, बुद्ध के पूर्व जन्मों की कथाओं का अंकन मिलता है। अब पेंटिंग के बारे में डिस्कस कर लेते हैं, चित्र कौन-कौन से इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। विलासी का वैराग्य, पागल हाथी पर अंकुश, नीलगिरी प्रकरण जिसे बोलते हैं, महाकपि का त्याग, हंसों की घबराहट, कृतंजय करुणा, सुनहरे मृगों का धर्मोपदेश इंपॉर्टेंट पेंटिंग है, हंसों की घबराहट भी इंपॉर्टेंट पेंटिंग है, बेसांतर का दांत इंपॉर्टेंट पेंटिंग है, नरभक्षी सौंदर्य, मत्स्य जातक, मातृ शुश्रूषक जातक, बंदर और भैंसा, ये वाली भी इंपॉर्टेंट पेंटिंग रही है, राक्षसियों का रूप जाल, हंस जातक तो one of the most important painting है। हंस जातक और यशोधर की भिक्षा, ये वाली पेंटिंग नहीं भूलनी आपको, जिसे राहुल समर्पण या फिर माता पुत्र या भिक्षुक के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट पेंटिंग है शिकारियों का अंग भंग, शरत मृग जातक, सिंघला वादक, सप्तमातृ मातृषि बुद्ध, नग्रोध मृग, उड़ती हुई अप्सरा इंपॉर्टेंट पेंटिंग है यहाँ की। शिवी जातक, देखिए शिवी जातक केव नंबर वन की भी फेमस रही थी और केव नंबर सेवनटीन में भी बनाई गई है, लेकिन ज़्यादा इंपॉर्टेंट केव नंबर वन की है शिवी जातक। वैसे आप दोनों याद रखिए, एग्जामिनेशन हॉल में जैसे ऑप्शंस होगा उसके अकॉर्डिंग आपको क्वेश्चंस को करेक्ट करना है। श्रृंगार करती राजकुमारी हरे रंग के टोन में बनाया गया है, ये वाली भी पेंटिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। बेसांतर जातक, बुद्ध के कपिल वस्तु के प्रय प्रतलंबक लंकन। और नेक्स्ट है जीवन कूप, आठ पापों से बचने के लिए बुद्ध का आदेश, मैत्रेय मानुषी बुद्ध, महाकवि जातक, डाकनियों का युद्ध और सुरापान। नेक्स्ट है cave number one. Cave number one सबसे लेटेस्ट केव, सबसे नई गुफा कही जाती है और सबसे अलंकृत गुफा है। इसका समय है 500 से 628। अंत भी पतन भी इसी गुफा से माना जाता है क्योंकि इस टाइम ड्यूरेशन में अजंता गुफा सबसे नवीन और लेटेस्ट कही जाती है और लास्ट गुफा रही है। वाकाटक और चालुक्य काल की है। शैल स्थापत्य के लिए फेमस था। शैल स्थापत्य होता क्या है, जिसे बोलते हैं रॉक आर्किटेक्चर, मतलब चट्टानों में वास्तुकला को रिप्रेजेंट किया गया है, इस तरह से उकेरा गया है, बनाया गया है। इस गुफा के बुद्ध की धर्मचक्र प्रवर्तक मुद्रा की प्रतिमा प्राप्त हुई है। किस गुफा में? केव नंबर वन में। यहाँ की Padmapani Bodhisattva one of the most important painting है, पद्मपाणि बोधिसत्वा केव नंबर वन का, जिसका साइज है पाँच फीट नौ इंच या फिर दो फीट पाँच इंच। इसमें लॉ ऑफ सेंट्रलिटी के रूल्स को फॉलो किया गया। इस पेंटिंग का कंपेयर लियोनार्डो दा विंची के लास्ट सपर और गुप्त काल के लियोनार्डो दा विंची के लास्ट सपर से किया गया है, ठीक। और गुप्तकालीन विष्णु की आकृति से केंद्रीयता का नियम फॉलो किया गया इस पेंटिंग में। वज्रपाणि बोधिसत्व, मार विजय, नागराजा शंखपाल, श्रावस्ती का चमत्कार, सहस्त्र बुद्ध, शिविजातक, महाजनक का वैराग्य, चींटियों के पहाड़ पर सांप की तपस्या, बोधिसत्व अवलोकितेश्वर, प्रेमी युगल, बैलों की लड़ाई, चालुक्य राजा पुलकेशनीय द्वितीय के दरबार में फारसी, ईरानी ईरानी नृत्य वादन, सांवली राजकुमारी या काली राजकुमारी बहुत इंपॉर्टेंट पेंटिंग है केव नंबर वन की। नेक्स्ट आ जाता है केव नंबर टू, गुफा संख्या दो। इसका समय बताया जाता है 500 से 550 का। विदुर पंडित की कथा, सुनहरे मृग का धर्मोपदेश इंपॉर्टेंट पेंटिंग है। क्षमा याचना, प्राणों की भिक्षा, छंतिवादी जातक, पूर्णवदांत जातक, सर्वनाश, सर्वनाश पेंटिंग बहुत इंपॉर्टेंट है केव नंबर दो का। दो बाएं अंगूठे वाली रमणी, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं a lady with left two tyres. Prajapati Devi की स्वप्न, ये भी इंपॉर्टेंट है। प्रजापति देवी का स्वप्न, लेडी विद टू टायर, इनको भाव मंगना, प्रेम मंगना के नाम से इस पेंटिंग को जाना जाता है। नेक्स्ट है पूजार्थिनी स्त्रियां, शुक्र द्वारा शिशु को ऊंचा उठाना, तुषित स्वर्ग, झूला झूलती राजकुमारी पूर्णतः इंद्रश्री की प्रेम कहानी, बुद्ध जन्म दूसरी पेंटिंग है। बुद्ध जन्म इंद्र द्वारा गोद में बुद्ध को उठाना, इस तरह से बनाया गया है, बुद्ध को गोद में उठाना। आसीन, अब देखिए नारियों के रिगार्डिंग पेंटिंग्स मैंने यहाँ पे फ्रेम कर लिया है, जिससे आपको कंफ्यूजन क्रिएट ना करना पड़े कि कौन-कौन सी राजकुमारी का कौन से गुफा में पेंटिंग्स मिलता है। जैसे आसीन नारी या बैठी हुई नारी आकृति गुफा संख्या 9 की बहुत इंपॉर्टेंट है। श्रृंगार करती राजकुमारी केव नंबर 17 का, काली राजकुमारी केव नंबर 1 में रिप्रेजेंट किया गया है, झूला झूलती राजकुमारी केव नंबर 2 और मड़ासन राजकुमारी जिसे डाइंग प्रिंसेस बोलते हैं केव नंबर 16 की पेंटिंग है। सो फाइनली पेंटिंग्स के रिगार्डिंग डिस्कशन कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट क्लास में मैं डिस्कस करूंगी पार्ट थर्ड इंपॉर्टेंट नोट्स। ओके, अगर आपने ये चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है so please do subscribe, like and share and also feedback ज़रूर दीजिएगा कि क्लासेस कैसी लगी। इन फ्यूचर जब भी आप मेरा वीडियोस देख रहे होंगे तो आप ध्यान रखें कि अगर आपको वीडियोस में कोई कंफ्यूजन हो कि सेकंड या थर्ड पार्ट कहाँ से देखना है तो माय इंपॉर्टेंट नोट्स विजिट कीजिएगा, आपको सारे सीक्वेंस से वीडियोस मिल जाएंगे। प्लेलिस्ट का नेम है माय इंपॉर्टेंट नोट्स, इवन आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी। And thank you so much. Best wishes for your exam.